अभी पांच राज्यों के चुनाव जो संपन्न हुए हैं उनके नतीजे कल आने वाले हैं। भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बहुत अच्छे नतीजे आएंगे। चार राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। उत्तर प्रदेश में 300 से अधिक सीटें हम जीतेंगे और Punjab में भी भारतीय जनता पार्टी की बहुत बड़े मत के परसेंटेज में वृद्धि होने वाली है। उत्तर यहाँ राजस्थान से बहुत सारे कार्यकर्ता, कई कार्यकर्ता हमारे उत्तर प्रदेश गए, वहाँ पे उन्होंने काम भी किया प्रवासी कार्यकर्ता के रूप में, और Punjab में भी जाकर के राजस्थान के कार्यकर्ताओं ने काम किया। ऐसे सभी कार्यकर्ता की आज बैठक थी, उनके अनुभव भी साझा किए गए और उन सभी कार्यकर्ता जो राजस्थान के देवतुल्य कार्यकर्ता हैं उनका मैं अभिनंदन भी करता हूं। उत्तर प्रदेश में जो कार्यकर्ता गए उन्होंने अनुभव किया, आवाज उन्होंने बताया भी कि उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से कानून का राज है, जिस प्रकार से वहां के उत्तर प्रदेश की सरकार गरीबों की ध्यान दे रही है, जिस प्रकार से मोदी सरकार की योजनाएं नीचे तक पहुंची है, अगर वह राजस्थान में देखते हैं तो उनका लगता है कि राजस्थान में चारों ओर अपराधीकरण है, जंगल राज है, गरीब है, किसान है, परेशान है, युवा परेशान है। और उत्तर प्रदेश के मुकाबले या आप अन्य राज्य Uttarakhand के मुकाबले अगर राजस्थान की सरकार के अगर तुलना करेंगी तो गहलोत सरकार को पासिंग मार्क भी कोई नहीं दे पाएगा। अपना राजस्थान इतना अच्छा प्रदेश, उसका गहलोत जी ने बंटाधार कर दिया। और आजकल एक तरीके से कहिए तो घोषणा जीवी बन गए हैं, दिन प्रतिदिन नए घोषणा करना और उन घोषणाओं का कहां से पूरा करेंगी, पैसा कहां से ले आएंगी, उसका कभी भी कोई जवाब नहीं देते। मैं तो मांग करूंगा कि जो आपने घोषणा की है उसके लिए धन जितना चाहिए किसी कंपनी से, थर्ड पार्टी की किसी कंपनी से आप उसको ऑडिट कराइए कि जो आप सोर्स बताएंगे कहां से पैसा आएगा, उतना पैसा आ पाएगा कि नहीं आ पाएगा, तब जाकर के राजस्थान की जनता को विश्वास होगा। अदरवाइज सारे आपके घोषणा झूठ पहले थे और अभी भी झूठ ही लग रहे हैं। अब बताइए, 2019-20 में 140 अंबेडकर भवन को बनाने की बात कही थी 2019-20 के बजट में, और केवल 11, दो साल हो गए, केवल 11 भवन की स्वीकृति हुई है, अभी वो बना भी नहीं अंबेडकर भवन। यह घोषणा वाले मुख्यमंत्री, घोषणाजीवी मुख्यमंत्री की हालत है। 172 नंदी गौशाला खोलने की उन्होंने घोषणा की थी, 172, और एक भी नई नंदी गौशाला खोल पाए गहलोत जी। यह घोषणा जीवी का कमाल है। इसी के साथ साथ नौकरी देने की बात कहे, अब नौकरी देने की बात तो साठ हजार भी नौकरी नहीं दे पाए और कहते हैं कि हम ढाई लाख से अधिक नौकरी देने की बात करेंगे। एक एक करके देखेंगे। जो चुनाव के समय घोषणा कहा था कि हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे, किसान बेचारे बेहाल हैं, उनका कर्जा माफ नहीं हुआ। युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देंगे, और तो और अब युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देने के लिए कंडीशंस लग रही है कि आपको ऑफिस में जाकर ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। अरे वो बेरोजगार है तो आपने बेरोजगारी भत्ता देने की बात की थी, दो ये कहां से नया कंडीशन लगा दिया। तो मंशा ये है कि हम उनको पैसा नहीं देंगे। यह घोषणा राहुल गांधी जी और गहलोत जी चुनाव से पहले किए थे। यह घोषणा जीवी की शुरुआत हो रही है। किसानों का कर्जा माफ करेंगे, आज तक माफ नहीं हुआ। कुल मिलाकर के यह गहलोत सरकार झूठे घोषणाओं के आधार पर ही सरकार बनी थी। और बहुत शर्म की बात है कि चुनाव के समय जो घोषणा की वो तो पूरा नहीं किए, आज फिर बजट में घोषणा पे घोषणा, झूठे घोषणा कर रहे हो, खोखला घोषणा कर रहे हो। प्रदेश की जनता जानती है और मुंहतोड़ जवाब इसका दे देने वाली है। मित्रों, रिट के परीक्षा में जो लीक हुआ, पेपर लीक हुआ, उसको हम लोग अंतिम अंजाम तक ले जाने का पूरा प्रयास करेंगे और करेंगे भी, क्योंकि युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ है।
सीबीआई की हम लोग मांग कर ही रहे हैं। एक पेंशन का मिलना चाहिए, लेकिन 2032 में पेंशन ड्यू होगा। अरे गहलोत जी, हर साल आपने उस पेंशन के लिए जो लाइबिलिटी क्रिएट होती है, कितना इस बजट में रखा है तो बताओ। एक्चुअरी को बुलाना चाहिए, वैल्यूएशन करवाना चाहिए। हम भी जानते हैं फाइनेंस के छात्र हैं, और वैल्यूएशन के आधार पर जितना आपका इस साल ड्यू बनता है पैसा, उतना बजट में रखो, अगले साल का अगले बजट में रखो, तो जो जाके होगा कि आपने एक काम किया, नहीं तो उनको भी झूठा वादा दिखा रहे हो आप, सपना दिखा रहे हो। तो यह लोग जानते, अच्छी तरीके से जानते हैं। महिलाओं की तो स्थिति, उनके ऊपर अत्याचार बहुत, यहाँ राजस्थान नंबर वन है। दस रेप पर डे हो रहे हैं। सुबह से छः तो आज की है कि आज छः तो अभी हो गए हैं। बताइए, यह राजस्थान की स्थिति इस प्रकार से है। अच्छा भला प्रदेश, उसको क्या कर रखा गहलोत जी ने, तो यह बहुत ही चिंता का विषय है। मित्रों, भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ता राजस्थान की जनता की आवाज़ लेकर के आगे बढ़े हैं और उनका सरकार की जो विफलता है उनको भी उजागर करने का काम कर रहे हैं। हमारे पूरा विश्वास है कि राजस्थान में एंटी गवर्नमेंट की वेव चल रही, वेव, इस एंटी गवर्नमेंट वेव कल के नतीजे के बाद और तेज होगी और आने वाले समय में गहलोत सरकार की जाना तय है और उल्टी गिनती शुरू हो गई है। कांग्रेस के नेता भी चुनाव में गायब रहे, प्रदेशों में दिखे नहीं कहीं जहां जहां चुनाव हो रहे थे। और प्रियंका जी तो उत्तर प्रदेश में जा करके मैं लड़की हूं और लड़ सकती हूं। हमारे राजस्थान के कार्यकर्ता गए, राजस्थान में जो महिलाओं के प्रति अत्याचार है, इन कार्यकर्ताओं ने भी उत्तर प्रदेश में जाके बताने का काम किया कि प्रियंका जी यहाँ कह रहे हैं कि लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, लेकिन बताया कि राजस्थान में क्या स्थिति है। प्रियंका जी राजस्थान में महिलाओं पे अत्याचार होता, बलात्कार होता, वो नहीं जाती है घटना स्थल पे। उत्तर प्रदेश के कार्यकर्ताओं ने भी यह बात को महसूस किया, राजस्थान के लोग जो बात करते उस पर मुहर लगाई, और यही कारण है कि कल नतीजे जो आएंगे आप देखेंगे कि कांग्रेस का सुपड़ा साफ, सुपड़ा साफ भी छोड़िए, कांग्रेस पांच सीट भी नहीं पाएगी उत्तर प्रदेश में। यह स्थिति है वहां पे, क्योंकि जब आप केवल राजनीति के लिए काम करते हैं, मन में समाज सेवा की बात नहीं होती, तो ऐसे ही नतीजा आएगा।
अंत में यही कहूँगा कि राजस्थान के मुख्यमंत्री जी, आप घोषणा वीर मत बनिए, आप जो हकीकत में है उसको काम करके दिखाइए, उन्हीं की घोषणा करिए। और सरकार बनने से पहले जो आपने घोषणा की थी किसानों के लिए, युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए और सबके लिए जो किया था, उन घोषणाओं को आपने कितना क्रियान्वित किया है, उस क्रियान्वित का आप बताने का काम करिए। केवल आपके फर्जी आंकड़े और फर्जी डाटा से काम नहीं चलेगा। और जो आप आगे घोषणा कर रहे हो उसका source of fund, what is a source of fund, from where it will come, whether you have provided in budget और नॉट, ये चीज़ उनको बताने का काम करना चाहिए। और कल का दिन यहाँ के कार्यकर्ता, पूरे देश भर के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को बहुत शुभ दिन होगा। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी की जो काम है, उनकी लोकप्रियता है, गरीब कल्याण की योजनाएं हैं, उसका लाभ पूरे देश भर में आ, मिल रहा है और भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ लगातार माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बढ़ता ही चला जा रहा है और बढ़ता ही रहेगा। ये मुझे आप सबसे कहना था। आपका कोई प्रश्न होगा जरूर पूछेंगे।
आपने पांच राज्यों के चुनाव के लिए कहा कि चार में आपकी सरकार बन रही है।
हाँ, हम्म, हम्म,
Punjab की बात आप टाल गए, Punjab में आप बोले कि मत बढ़ेगा, तो Punjab में आपकी सरकार नहीं बन रही है, आपने मान लिया, आप हार रही है मान लिया, कारण क्या है?
मत बढ़ रहा है। हम्म, नहीं नहीं, हार नहीं रही, हमारी सरकार थी नहीं तो हार कहाँ रही है? एक मिनट, अरे भाई आप ये बताओ, हम वहाँ तेईस सीट पे लड़ते थे, केवल तेईस सीट पे।
मतलब यदि सरकार नहीं बना पा रहे आप तो।
भारतीय जनता पार्टी का संगठन वहाँ था नहीं। हम कभी ये दावा नहीं करते कि केरल में हमारी सरकार बन रही है। हम जरूर सरकार बनाने के रास्ते पे जा रहे हैं। इस बार हमारा मत है, मत परसेंटेज, वोट परसेंटेज कई गुना वोट परसेंटेज बढ़ेगा आने वाले समय में। जैसे हमने त्रिपुरा में सरकार पहली बन, बार बनाई, आने वाले समय में Punjab में भी भारतीय जनता पार्टी सरकार अवश्य रूप से बनाएगी।